मूली का एक टॉपर Verity बताएँगे जो कि बरसात में आप लगा सकते हैं और इससे लाखों आमदनी आप पा सकते हैं। ऐसा मूली का Verity सिंजेंटा कंपनी का है। सिंजेंटा कंपनी ऐसे तो बहुत से चीज़ों में के लिए जाने जाते हैं, लेकिन मूली में एक उसका आता है आइब्रो वाइट। आइब्रो वाइट बहुत रंग सफ़ेद होता है और जड़ें चिकनी सफ़ेद होती है। परिपक्वता जड़ें मिट्टी में लंबे समय तक रह सकती है। इसके विशेषता यह है कि यह अखिल भारतीय पूरे देश में लगाया जा सकता है और क्षेत्र भूमि खेत में खरपतवार मुक्ति से अच्छी जल निकासी की सुविधा हो। अगर बरसात में आप लगा रहे हैं तो इसे मेड़ विधि से ही लगाएँ, क्योंकि अभी बरसात में एक दिन में बारिश होने लगता है और फिर बंद हो जाता है। अभी मानसून का समय है। एक दो गहरी जोताई करें, मिट्टी सूरज के रोशनी में खुला रखना, बारीकी झुकाव तक पहुँचने से हैरो से तीन चार चक्कर लगाना, मतलब इसका एकदम भुरभुरी, जितना भुरभुरी माटी हो उतना ही इसका फ़ायदा करेगा। इसके बीजों को उपचार के लिए दो ग्राम कार्बेंडाजाइम और दो ग्राम थीरम एक के जी बीज के लिए उपचारित कर सकते हैं और ये अभी लगा सकते हैं, बरसात में भी लगा सकते हैं। ऐसे ही इसका बुआई असली में समय आएगा तो वो तो समय आएगा नवंबर में, लेकिन अभी लगाइएगा तो बहुत ज़्यादा आमदनी होगा। बीज का दर 400 से 500 ग्राम प्रति एकड़ की दर से होता है। पंक्ति से पंक्ति और पौधे से पौधे की दूरी, पंक्ति से पंक्ति 30 से 15 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 40 गुने दस मतलब 40 सेंटीमीटर रहना चाहिए। इसका बीज ऐसे भी लगा सकते हैं, एक दो बीज करके गिरा के, या एक जगह एक बीज लगा के गिरा सकते हैं। ऐसा करने में ये से बहुत अच्छा होता है। और इसका बेसल खुराक इसके लिए कोको बेसल खुराक पचास परसेंट एन पी के मतलब एन पी के उन्नीस उन्नीस डाल सकते हैं। और बुआई के बीस दिन बाद पचास परसेंट एन पी के डाल सकते हैं, मतलब पचास सौ के जी में पचास के जी एक बार और पचास के जी एक बार। इसके खरपतवार नियंत्रण के लिए रसायन का प्रयोग कर सकते हैं। अगर निराई गुड़ाई करते हैं तो बहुत अच्छा होता है। निराई गुड़ाई करने से इसका मिट्टी अंदर से भुरभुरा हो जाता है और अच्छा होता है। रोग कीट नियंत्रण खुराक समय समय पर देना होगा। इसके पत्ती खाने के लिए कैटर कैटरपिलर के नियंत्रण का कीटनाशक का प्रयोग करें। कैटरपिलर सबसे ज़्यादा इस पर अटैक करता है। अगर आप के क्षेत्र में कैटरपिलर नहीं होगा तो ऐसे तो मेरे खेत में तो ये अटैक नहीं करता है। और फसलें काटने का समय पचपन से पचास साठ दिन तक होता है। और इसका दो तीन राउंड हार्वेस्टिंग होगा। एक बार जो अच्छा हो उसे निकालें, मतलब एक बार निकाल लें जितना बड़ा हो गया हो उसे, फिर छोटा वाला जो होगा उससे भी फिर निकालें। ऐसे ही करके दो तीन राउंड निकल जाएगा आपको। और इससे आमदनी अभी सत्तर से अस्सी रुपये होगा, क्योंकि आपको अथी सहित ये ये सहित उसका पत्ती सहित आपको सत्तर से अस्सी रुपये बिक जाता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा महँगा रहता है। और इसका बाद समय आएगा तो उसके बाद तो दो रुपये तीन रुपये भी हो जाता है, क्योंकि जब अक्टूबर दिसंबर दिसंबर का समय आ जाता है, अभी सलाद के लिए खूब उपयोग में किया जाता है। और ये इसका पाँच से सात मीट्रिक टन प्रति एकड़ की दर से इसका उत्पादन होता है।